Hello everyone, welcome to nik education. मैं हूं मोहसिना खान। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो आपको जैसे पता है मेरी PET की और आपकी जो पैरामेडिकल है उसकी biology की जो आपका सिलेबस है उसकी आपकी वीडियो चल रही है। और ये जो वीडियो है मेरी आपकी एक पहली भी वीडियो आ चुकी है, वो आपके जो PET का biology का जो सिलेबस है उसका मैंने शुरू किया है। आपने अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो आप वो देख सकते हैं, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो रहेगी आपके लिए। और मैंने आपको बताया है कि हम पूरे क्वेश्चन, आपको पूरे क्वेश्चन जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं या फिर जो भी पूछा जा सकता है, हम वो पूरी कोशिश करेंगे कि आप वो सारे क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो है आपकी, उसमें हमने आप थोड़ा सा इंट्रो लिया था आपका जो biology है, उसके बाद क्या किया था उसमें आपके जो भी वो थे आपके जो क्लासिफिकेशन वगैरह थे, किंगडम आपका जो animal किंगडम था, आपका प्लांट किंगडम था, उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया था। आज हमारी वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपका। पहले हम यहाँ लिख लेंगे आपका जो PET की जो biology है वो हमारी चल रही है। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपका जो टॉपिक है आज का वो हमने आपको बता दिया था, जो आपका प्लांट किंगडम था उसके बारे में भी हम लोग ने जान लिया था, जो आपका animal किंगडम था वो भी हमने आपको बताया था। तो हम शुरू करेंगे। आप सबसे पहले आपका हम लोग करेंगे जो क्लासिफिकेशन जो आपका animal का है उससे हम लोग शुरू करेंगे, ठीक है। जैसे कि आपको पता है आपके आगे जो आपका क्लासिफिकेशन आएगा उसमें हमारे फाइलम रहेंगे, इंपॉर्टेंट रहते हैं आपके, जैसे प्रोटोजोआ, पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, ऐसे करके बहुत आपके इकाइनोडर्मेट तक है, फिर उसके बाद कॉर्डेट है आपका, तो वो सब हम जानेंगे। लेकिन आज की जो वीडियो है पहले हम उसमें जो आपका animal का जो क्लासिफिकेशन है वो किस तरीके से शुरू हुआ था या फिर कैसे किया गया था, क्योंकि आपको पता है आपकी जो पूरी लैंड है उस पर बहुत सारी animal और जो प्लांट है उसकी वैरायटी पाई गई है और जिनका स्टडी एक साथ करना इम्पॉसिबल रहता है। तो जैसे कि सबसे हम डालेंगे classification of animal, fication of animal, animal, ठीक है। तो आपको पता है हमने पहले ही आपको कल भी आपको बताया था, थोड़ा सिस्टमेटिक वे में हमने आपको कुछ बताया था कि आपके जो पहले जो भूमि पर सबसे पहले जो आपका जीवन में आप मतलब जो आपके पहले जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म आए थे बहुत ही आपके वो बिल्कुल ही वेल डेवलप नहीं थे, वो आपके सब एटम के रूप में आए थे। फिर उन्होंने एटम बनाया, एटम से मॉलिक्यूल बनाया, ऐसे करके आपका फिर उन्होंने ऑर्गेनेल, सेल्स, टिश्यू, टिश्यू और फिर आपका ऑर्गन सिस्टम और फिर आपकी पूरी मल्टी सेलुलर का फॉर्मेशन हुआ था। यानी कि आपको पता है हमारा क्या होता है कि आपका एक सिंपल ऑर्गेनिज्म से हमारा कॉम्प्लेक्स आपका जो ऑर्गन होता है उसका फॉर्मेशन हुआ है अकॉर्ड जो वातावरण में अडप्टेशन के आधार पे। तो क्लासिफिकेशन ऑफ animal की बात करें हम लोग तो क्या होता है इसमें आपका जो आपके जंतु हैं, जंतुओं का वर्गीकरण, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ आपका animal. तो सबसे पहले हम बात करेंगे, आपको पता है animal के अगर मैं आपको कुछ पॉइंट, पॉइंट बताऊं आपके या फिर फीचर बताऊं तो आपको क्या होता है, आपको पता है animal में क्या होता है, जो आपका क्लोरोफिल होता है वो एब्सेंट होता है आपका, ठीक है, इसीलिए वो आपके कैसे होते हैं, नॉन फोटोसिंथेटिक होते हैं आपके, क्लोरोफिल एब्सेंट है आपका। और जो प्लांट में आपको पता है जो सेल वॉल आपकी पाई जाती है, कोशिका भित्ति पाई जाती है सेलोज की बनी हुई, वो इसमें नहीं होती है। तो अगर आप इंपॉर्टेंट करेक्ट लिखना चाहते हैं तो वही है आपका, इसमें आप लिख सकते हो आपका जो वो है हमारा, आपकी जो क्या है फोटो क्लोरोफिल एब्सेंट है आपका, और क्या होता है इसमें सेल वॉल नहीं पाई जाती है। तो शुरू करें हम सबसे पहले क्लासिफिकेशन क्या होता है आपका। क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो आपका क्या है, मैंने आपको बताया, पहले तो हम जानेंगे कि वर्गीकरण की क्या है आपका, यानी कि आपका क्लासिफिकेशन कहते कहते हैं, वर्गीकरण किसे कहते हैं आपका। तो मैं बता दूं आपका जो बड़े बड़े समूह हैं, यानी कि आपको पता है बहुत बड़े बड़े आपके ग्रुप हैं या फिर बहुत पूरी पूरी पॉपुलेशन है, तो उसमें क्या है आपका, उसे आपके छोटे छोटे ग्रुप में बांट के उसकी स्टडी करना हमारा क्या कहलाता है, वर्गीकरण कहलाता है, यानी कि क्लासिफिकेशन कहलाता है आपका, ठीक है। यानी कि क्या है आपका, इसमें बड़े बड़े समूहों से मैं आपको बताऊं तो आप एक लाइन में लिख लीजिएगा इसका उत्तर आपका क्या होता है, जो बड़े बड़े समूह में आपके जो जानवर हैं उनका आप छोटे छोटे समूह में बांट के स्टडी करना आपका क्या कहलाता है, क्लासिफिकेशन कहलाता है। या फिर इसे हम लिख सकते हैं स्टडी ऑफ क्लासिफिकेशन क्या कहलाती है आपकी, टैक्सोनॉमी कहलाती है, टैक्सोनॉमी कहलाती है, वर्गीकी, आपको मैंने बताया था वर्गीकी, ठीक है, टैक्सोनॉमी कहलाती है। अब मैं आपको बात बताऊं, आपका जो टैक्सोनॉमी जो शब्द है आपका, सबसे पहले टैक्सोनॉमी जो शब्द है आपका, सबसे पहले जो मैं बताऊं किसने किया था, आपके वैज्ञानिक थे आपके एक डी कैंडोल, आपकी कंडोल, डी कंडोले या फिर डी कंडोल आपके वैज्ञानिक थे 1813 में। उन्होंने सबसे पहले क्या किया था, टैक्सोनॉमी शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। फिर क्या था आपका, आपको पता है क्लासिफिकेशन में क्या रहता है, सिस्टम, एक सिस्टमैटिक जो वर्ड होता है इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि आपको पता है आप उनको क्या करते हो, आप एक सिस्टम तरीके से लगाते हैं, सिस्टमैटिक तरीके से हम लोग लगाते हैं। जैसे मैं भी आपको आगे बताऊंगी, तो मैं आपको बता दूं अगर क्लासिफिकेशन में, क्लासिफिकेशन में सिस्टमैटिक जो वर्ड होता है आपका, सिस्टमैटिक जो शब्द था आपका, जो शब्द था वो दिया था आपके जो वैज्ञानिक थे कैरोलस लीनियस। कौन थे आपके, कैरोलस लीनियस आपके वैज्ञानिक थे, कैरोलस लीनियस।
आपको पता है इन्हें और क्या कहते हो आप? कैरोलस लीनियस को हम क्या कहते हैं? फादर ऑफ टेक्सोनॉमी अगर आपका कहा जाए, ये आपका 1735 लिखिएगा यहाँ पे। अगर मैं बात करूं आपके फादर ऑफ टेक्सोनॉमी, कल हमने ऐसे लिखा था फादर ऑफ टेक्सोनॉमी, तो कौन है आपके फादर ऑफ टेक्सोनॉमी? जो आपके हैं कौन है? कैरोलस लीनियस, लीनियस। तो आप इसे फटाफट नोट करिए, फिर हम आगे जानेंगे थोड़ा सा आपका और जो है हमारे, ये तो फादर ऑफ टेक्सोनॉमी आपके कौन थे? कैरोलस लीनियस थे, ये आपके वैज्ञानिक थे, ठीक है। ये तो अभी आप जल्दी से इसकी स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बढ़ाएंगे आपको। तो ये क्या हो गया, ये आपका मैंने शुरू किया है classification of animal, ठीक है। अब हम बात करेंगे आगे कुछ और, अब हम बात करेंगे वैज्ञानिक थे आपके, आपके थे अरस्तु। आपको पता है फादर ऑफ जूलॉजी और आपके फादर ऑफ biology के जो वैज्ञानिक हैं वो कौन है आपके? अरस्तु, ठीक है। इनको अरस्तु, ये कुछ 322 बीसी आपको है, उन्होंने तब बताया था। उन्होंने क्या किया था, एनिमल को सबसे पहले बांटा था आपका, दो ग्रुप में बांटा था। ध्यान से आप पढ़िएगा इसे और लिखते चलिएगा। दो ग्रुप में बांटा था, एक आपका था ए नैमा, क्या था आपका ए नैमा, या फिर ए से ए नाइमिया भी बोल सकते हो आप, ए नैमा। और एक आपका था ई नैमा, क्या था आपका ई नैमा, एक आपका था ई नैमा, या इसे ई नाइमा भी बोलते हो आप, तो ई नैमा। इन्होंने दो ग्रुप में बांटे थे, अरस्तु जो थे उन्होंने एनिमल को दो ग्रुप में बांटा था। तो मैं अगर इसकी बात करूं ए नैमा की, तो आपका क्या था इसमें आरबीसी जो थी आपकी, आरबीसी वो कैसी थी, वो एब्सेंट थी आपकी, यानी कि इन्होंने आरबीसी के बेस पे किया था, आरबीसी इसमें एब्सेंट थी। तो उदाहरण की अगर हम बात करेंगे, एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो आपके जो इन्वर्टिब्रेट होते हैं आपके एनेलिडा हो गया आपका, एनेलिडा, ऑर्थोपोडा आपका, ये सब क्या है आपके फाइलम है। जब हम आगे पढ़ेंगे एनिमल क्लासिफिकेशन में तब ऑर्थोपोडा, मोलस्का वगैरह आपके सब हैं आपके, क्या इनमें वो किस में आते हैं, एनाइमा में आते हैं, ठीक है। एनाइमा की अगर हम बात करें तो क्या था इसमें, इन्होंने बताया था कि इसमें आपकी जो आरबीसी थी आपकी वो प्रेजेंट थी आपकी इस, ठीक है। और क्या था, जैसे उदाहरण लिखोगे आप तो आपके जो मै, आपके जो मैमल्स हैं आपके, यानी कि कॉर्डेटा लिख लीजिए यहाँ पे, कॉर्डेटा, कॉर्डेटा में आपके सारे आ जाएंगे, पिसीज, फिशेज वगैरह, रेप्टाइल्स वगैरह, वो सब आपके। तो ये आपके थे दो, अरस्तु ने सबसे पहले इन्हें दो में बांटा थी आपका। फिर अगर हम बात करेंगे हमारा, फिर क्या किया था आपके जो अरस्तु वैज्ञानिक थे उन्होंने इनेमा को दो ग्रुप में और बांटा था, मैं यहाँ लिखूंगी, ठीक है।
क्या किया था उन्होंने, ये इनामा जो है आपका दूसरा ग्रुप जो था आपका, उन्होंने इसे दो में और डिफाइन किया था आपका। इनेमा ग्रुप को दो सब ग्रुप में और डिवाइड किया था, याद रखिएगा इसे, क्वेश्चन पूछते हैं आपका, ठीक है। तो जैसे कि मैं अभी यहाँ पे लिखना चाहूँ, विविपेरस जो होते हैं आपके विविपेरा, और एक होता है आपका ओवीपेरा। ध्यान से सुनिएगा आपका, आपको पता है विविपेरा, इसे हिंदी में क्या बोलते हो, जरायुज। क्या बोलते हैं, जरायुज। और इसे क्या बोलते हैं हम, अंडायुज। तो आप इसे नाम से भी रिलेट कर सकते हो, ओवीपेरस। इंग्लिश में भी आप विविपेरस मतलब इसमें होता है बेबी देने वाला, यानी कि जो बेबी प्रोड्यूस करता है वो आपका बेबी पेरस कहलाता है, ठीक है। यानी कि अपने जैसे संतान जो उत्पन्न करता है वो आपका विविपेरस होता है। या आप इसे विबी, विबी मतलब बीबी, एक तरीके से बेबी भी लिख सकते हो आप, बेबी और विबी, माना कि वी आपका ये वाला वी है विक्ट्री और ये बी है आपका, तो फिर भी आप थोड़ा सा रिलेट कर सकते हो इसमें बेबी वाले। तो इसमें आपके जो मैमल्स होंगे आपके, ठीक है, उदाहरण में अगर हम लिखेंगे मैमल्स हो गए, एनिमल हो गए हमारे, और आपके जो ह्यूमन होंगे, मनुष्य जो होंगे, वो किस में आते हैं, वो आपके विविपेरस में आते हैं। अगर हम बात करेंगे जो ओवीपेरा है आपका, आपको पता है ओवीपेरा अंडा, यानी कि इसमें क्या होगा आपका जो अंडा प्रोड्यूस करेंगे, ओवी मतलब भी ओवम होता है, ओवम का मतलब एग होता है आपका। तो क्या है इसमें एग लेइंग वाले जो होंगे आपके, एग लेइंग वाले जो होंगे हमारे, वो होंगे आपके कौन से, वो आपके ओवीपेरा होंगे। तो यानी कि आप इसमें लिख लीजिए आपके रेप्टाइल्स हो गए, यानी कि सरीसृप वगैरह, और आपके एम्फीबियन फ्रॉग वगैरह, और आपके बर्ड हैं जो आपके एम्फीबियन, और आपकी जो बर्ड हैं, ठीक है, वो सब किसमें आएंगी, ओवीपेरा में। तो ये ध्यान रखिएगा आपका, ये तो आपका अरस्तु ने कर दिया था क्लासिफिकेशन, ठीक है, यहां तक हो गया। अब हम जानेंगे आपका, आपको पता है नॉमेनक्लेचर की पद्धति होती है आपका, ठीक है, उसकी हम जानेंगे। आपको जैसे पता है बाइनोमियल क्लेचर आपका किसने दिया था, ट्राई नॉमेनक्लेचर आपका किसने दिया था, वो हम सब जानेंगे। आप इसे जल्दी से इसकी स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। दिख रहा है आपको, ठीक है, करिए आप एक मिनट। तो ये हो गया आपका, ठीक है। और हमने लिखा था यहाँ पे टेक्सोनॉमी लिखा था अभी, टेक्सोनॉमी। तो टेक्सोनॉमी मैं आपको बता दूं, जैसे biology आपका ग्रीक शब्द के दो, आपके जो ग्रीक लैंग्वेज थी उसके दो शब्दों से मिलकर बनाए, ऐसे ही आपका जो टेक्सोनॉमी है वो भी ग्रीक के है, आपके दो शब्द हैं। एक तो होता है आपका एक होता है टैक्सी, टैक्स नहीं, एक होता है नोमिया, एक होता है टैक्सोस, ठीक है। तो नोमिया का मतलब होता है आपका डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन, और टैक्सोस का मतलब होता है आपका जो ग्रुप हैं आपके वो। तो यानी मैंने आपको पहले ही बताया था टैक्सोनॉमी का क्या मतलब होता है या फिर क्लासिफिकेशन का क्या मतलब होता है कि बड़े ग्रुप को आपका क्या है छोटे छोटे ग्रुप में बांटना आपका क्लासिफिकेशन कहलाता है। तो इसे लिख लीजिएगा आप, इंपॉर्टेंट रहता है। फिर हम आगे जानेंगे आपका जो और है हमारा वो, ठीक है, टैक्सेस, इसे और भी लिख लीजिए आप, टैक्सोस या फिर टैक्सेस कर लीजिए आप इसे। तो ये हो गया टैक्सोनॉमी की बात। अभी हमने आपको बताया था अरस्तु ने आपका क्लासिफिकेशन किया था। अब हम बात करेंगे जो आपका जो बाय नॉमेनक्लेचर होता है, पूछा जाता है आपका बाय नॉमेनक्लेचर आपका, यानी कि जिसे हम क्या कहते हैं द्विनाम पद्धति। द्विनाम पद्धति आपकी किसने दी थी, ठीक है। द्विनाम पद्धति का क्या मतलब है इसे भी हम जानेंगे। बायोनॉमेनक्लेचर का क्या मतलब है आपका, इसे आपका जो दिया था इसको मैं बता दूं, आपके जो कैरोलस लीनियस थे आपके, आपको पता है फादर ऑफ जो टेक्सोनॉमी है वो कौन है, कैरोलस लीनियस है आपके, उन्होंने ही बायोनॉमेनक्लेचर को भी दिया था। तो मैं आपको बता दूं, जैसे आपको पता रहता है, आप जो आप जितने भी आपके जो जूलॉजिकल नेम लिखते हैं या फिर बॉटनिकल नेम लिखते हैं तो उसमें क्या होता है, उसमें अलग रूल है आपका। जूलॉजिकल नेम की अगर हम बात करें उसमें जैसे मैं आपको बता दूं, अभी पहले मैं आपको बताऊं फिर आपको उदाहरण से समझाऊंगी। तो जैसे कैरोलस लीनियस ने आपका द्विनाम पद्धति दी थी, इसमें उन्होंने एनिमल को कैसे क्लासीफाई किया था, इन्होंने दो आपके जो सिस्टमेटिक वे थे, मैं आपको पहले सिस्टमेटिक वे बताऊंगी, रुकिए आप, ये आप यहीं रहने दीजिए। मैंने आपको बताया था क्लासिफिकेशन, अभी मैंने बताया था क्लासिफिकेशन को मैं आपको बता दूं, सबसे पहले क्लासिफिकेशन में कैटेगरीज होती हैं उनकी, सात कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है उन्हें। कितने में? सात। जैसे कि हर एक आप जो भी एनिमल का क्लासिफिकेशन किया गया उसमें सभी का होता है आपका, एक जैसे होता है आपका किंगडम, किंगडम जैसे क्या बोलते हो आप, जगत, फिर होता है आपका किंगडम, फिर आपका होता है फाइलम, फिर आपका होता है क्लास, फिर आपका होता है ऑर्डर, ऑर्डर, फिर आपका होता है फैमिली, फैमिली, फिर आपका होता है जीनस, फिर आपका होता है स्पीसीज। क्या होता है आपका? स्पीसीज, ठीक है ना। ये आपके सात आपके जो सिस्टमैटिक होते हैं अरेंज, ये फॉर्म में पूछे जाते हैं, आपके क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, इन्हें सीक्वेंस से लगाना होता है, तो आप इन्हें याद कर लीजिएगा आपका, ठीक है।
किंग सॉरी यहाँ से नंबर कीजिएगा, ये वन टू थ्री फोर आपका, और ये फाइव, ये सिक्स और ये सेवन, ठीक है। किंगडम मतलब आपका जगत है, फाइलम मतलब आपका क्या है, आपका जो संघ है, क्लास मतलब वर्ग है आपका, ऑर्डर मतलब आपका गण जो होता है, फैमिली मतलब फैमिली आपका, जीनस मतलब जीनस आपकी और स्पीसीज आपका, वंश आपका और ये आपकी जाति हो गई, ठीक है। ये सब आपके कैसे हैं, ये सात आपकी कैटेगरीज होती हैं क्लासिफिकेशन में। अब मैं इसी के आधार पे आपको बताऊंगी जो बायो नॉमेनक्लेचर है आपका, वो उसमें कौन कौन से आपकी जो कैटेगरीज ली गई हैं वो ली गई हैं। आप इसे जल्दी से लिखिए फटाफट, मैं ऐसे अगर आप लिखना चाहेंगे लिख लीजिएगा। किंगडम को आपका जगत है, आप इंग्लिश में थोड़ा याद रखिएगा, ये आपके हो गए। अब हम बात करेंगे जो आपका दो नाम पद्धति है वो उसे, उसमें आपके कौन से कैटेगरीज हैं। मैं इसे सबसे पहले इसे हटाऊंगी। तो अगर हम देवनाम पद्धति की बात करें कैरोलस लीनियस, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने बताया था जो भी आपका animal होगा उसके, उसका जो नाम होगा उसका वो जी, आपकी जो जीनस है और आपका जो वंश स्पीसीज है आपकी, जीनस और प्लस स्पीसीज उसके नाम पे होगा, यानी कि इसका होता है वंश और ये क्या होती है जाति। किसी भी animal का अगर नाम होगा, जूलॉजिकल नेम होगा, तो उसके वंश का नाम और उसके जाति के नाम से डिनोट करेंगे उसे हम। और मैं आपको बता दूं इसमें रूल्स होता है आपका, जीनस का जो पहला लेटर है आपका, जीनस का जो पहला जो भी शब्द रहेगा आपका जीनस में, उसका जो पहला अक्षर होगा वो कैपिटल में होता है। पहला अक्षर कैसा, कैपिटल लेटर में रहेगा। और जो आपकी स्पीसीज रहती है उसका क्या रहता है, उसका छोटा रहता है, यानी कि पहला अक्षर कैसा रहता है, स्पीसीज का पहला अक्षर कैसा रहता है आपका, स्मॉल, स्मॉल लेटर में। ये बात हो गई। अभी मैं आपको एक एग्जांपल बताऊंगी आपका, जैसे आप ले लीजिए जो आपका होता है कॉकरोच का नाम ले लीजिए, जो लॉजिकल नेम है उसका, कॉकरोच का आपका नाम कॉकरोच, उसका नाम क्या होता है, उसका नाम होता है पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना, प्लेनेटा अमेरिकाना, एक सेकेंड एक सेकेंड, अमेरिकाना, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं ये जो आपका नाम है ये किसका होता है, ये आपका जो जीनस रहता है उसका होता है, और ये आपका जो नाम रहता है वो किसका रहता है, स्पीसीज का रहता है। तो आपको याद रखना है, पहले जो जीनस में आपका जो पहला वर्ड जाएगा, लेटर जो जाएगा वो कैसा, कैपिटल रहेगा, और स्पीसीज में जो आपका पहला लेटर जाएगा वो कैसा रहेगा, स्मॉल रहेगा। ये आपका रूल होता है जो जो द्विनाम पद्धति होती है उसी का ही। तो ये मैंने आपको उदाहरण समझाया, ये आपका हो गया द्विनाम पद्धति। जो आपकी जो क्लासिफिकेशन किया है वो द्विनाम पद्धति से ही है आपका। और एक चीज और लिखते हैं इसमें, क्या करते हैं इसमें, जिसने इसका ये नाम खोजा है, जो भी animal का नाम खोजा है, उस साइंटिस्ट का नाम यहाँ शॉर्ट में लिख देते हैं आपका एक लेटर में, कुछ भी आपका, ये भी आपका रूल दिया गया है। तो ये तो हो गई आपकी बायो नॉमेनक्लेचर की बात। अब हम जानेंगे आपका एक ट्रायो नॉमेनक्लेचर भी था, उसको भी हम जानेंगे। तो ये बात होगी, आप इसे जल्दी से लिखिए।
अब हम जानेंगे जो आपका क्या है, अब हम जानेंगे जो आपका ट्राई नोमेनक्लेचर होगा हमारा, यानी कि त्रिनाम पद्धति आपकी जो होगी उसके बारे में हम पढ़ेंगे। आपका ट्राई नोमेनक्लेचर, आपको पता है ट्राई का मतलब क्या होता है, त्रिनाम पद्धति। इसकी अगर मैं बात करूं, इसको सबसे पहले जो प्रतिपादित किया था वो आपके थे, एक वैज्ञानिक थे हक्सले थे और आपके स्टिकलैंड थे, आपके स्टिकलैंड ये वैज्ञानिक थे, उन्होंने इसको प्रतिपादित किया था। जैसे आपका जो बायोनोमेनक्लेचर क्वेश्चन पूछा जाता है कि बायोनोमेनक्लेचर किसने दिया था आपका, ऐसे ही आपका जो ट्राइनोमेनक्लेचर है वो किसने दिया। तो अगर मैं इसमें आपको रूल्स बताऊं आपका क्या रहता है, तो जैसे आपका हो गया इसमें जीनस का नाम जाएगा, जैसे आपका बायोनोमेनक्लेचर में था स्पीसीज का भी नाम जाएगा, ठीक है। और क्या होता है इसमें सब स्पीसीज का भी नाम आता है आपका, जो उपजाति होती है आपकी, ये क्या है आपका, ये वंश है, ये जाति है आपकी, और ये क्या है, ये उपजाति है आपकी, ठीक है ना। तो ये जाति है आपकी और इन तीनों का नाम होता है। लेकिन मैं अब बता दूं आपको रूल वही रहेगा, जीना जीनस का जो नाम होगा वो कैसा लिखेंगे, कैपिटल में ही लिखेंगे, स्पीसीज और जो सब स्पीसीज का नाम है वो स्मॉल में ही रहेगा, ठीक है ना। तो जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल बताऊं, आपका एग्जाम्पल अगर हम लिखें, उदाहरण में अगर लिखें आपका, तो क्या होता है, अलग अलग आपके जो क्षेत्र हैं, भौगोलिक क्षेत्र हैं, उनमें आपकी जैसे बता दूं अलग अलग आपके जो स्पीसीज पाई जाती हैं, एक animal की अलग अलग वैरायटी पाई जाती हैं, तो उनका उसी के उसी के मतलब हिसाब के आपके उनके जो करेक्टर होंगे, स्पेशल करेक्टर है, उसी के आधार पर उनका नाम रख दिया जाता है। तो जैसे अगर मैं आपकी जो कौवा होता है हमारा कौवा, उसका नाम अगर हम बात करें तो उसका नाम होता है आपका जो जूलॉजिकल नेम होता है वो होता है आपका क्रॉवस स्प्लेंडेंस, स्प्लेंडेंस, ठीक है। ये तो आपका क्या है, ये एक सिंपल कौवे का नाम है आपका। क्या है आपका, सिंपल कौवे का जो नाम होता है वो होता है आपका क्रॉवस आपका जो स्प्लेंडस, ठीक है। कॉर्वस करिए यहाँ पे, क्रॉवस नहीं, कॉर्वस, कॉर्वस स्प्लेंडस, स्प्लेंडेंस। ये आपका क्या रहता है, ये आपका नॉर्मल आपका जो कौवा है उसका नाम है और उसका जूलॉजिकल नेम है। अगर मैं बता दूं आपका जो इंडियन आपका जो कौवा होगा, वर्मा का जो कौवा होगा, इंडियन हो गया आपका भारतीय कौवा, बर्मा का जो आपका कौवा है, ठीक है, और आपका क्या है श्रीलंका का जो कौवा है आपका, उनकी अलग अलग स्पीसीज पाई जाती हैं। तो उसमें क्या होता है, ये तो आपका नॉर्मल कौवे का जो नाम है। अब मैं बता दूं अगर इसे हम ट्राई नॉमेनक्लेचर में लिखेंगे तो क्या लिखेगा, तो अगर हम इंडियन की बात करेंगे, आपका जो इंडियन में रहेगा हमारा भारतीय जो कौवा रहेगा, उसकी अगर हम बात करें तो वो रहता है आपका कॉर्वस स्प्लेंडेंस और एक बार इसे और लिख देंगे स्प्लेंडेंस, ठीक है। ये आपका इंडियन जो आपका क्रो है उसका नाम है, ठीक है ना, कॉर्वस स्प्लेंडेंस और स्प्लेंडेंस, ठीक है। ये तो हो गई बात आपकी इंडियन की। अगर हम बर्मा की बात करेंगे आपकी तो क्या होगा आपका, उसमें होता है आपका कॉर्वस स्प्लेंडेंस आइसोलेंस और होगा आइसोलेंस, ये आपकी सब स्पीसीज है, ये आपको पता है, ये आपका क्या है, ये आपका जीनस है, ये आपकी स्पीसीज है और ये आपकी सब स्पीसीज है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसे, ये आपकी सब ऐसे ही इसमें है, ये जीनस है, ये स्पीसीज है और अब ये आपकी सब स्पीसीज है। अगर हम एक और आपका लिखेंगे जैसे श्रीलंका में होता है, तो अगर मैं अगर श्रीलंका की बात करूं, आपका जो श्रीलंका का जो कौवा होगा तो उसका क्या होगा, उसका भी रहेगा कॉर्बस, बस जो सब स्पीसीज होती है ना वो आपकी बदल जाती है, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है, मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, याद नहीं करना होता है। कॉर्बस स्प्लेंडेंस आपका इसका होता है प्रोटिगेट्स, प्रोटिगेट्स, ये आपका क्या है, ये आपका हो गया कॉर्बस स्प्लेंडस प्रोटिगेट्स, ये आपका ट्रायो नॉमेनक्लेचर हो गया आपका, ठीक है। अब हम इसके आगे जानेंगे, ये आपका मैंने बताया जो क्लासिफिकेशन था आपका, जो नॉमेनक्लेचर था वो। अब हम बात करेंगे हमारा जो नेक्स्ट रहेगा, अभी मैं आपको आगे और बताऊंगी, आप इसकी जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे आगे बताते हैं आपको। क्या था आपका कॉर्बस स्प्लेंडेंस, स्प्लेंडेंस, फिर आपका कॉस्पर, कॉर्बस स्प्लेंडेंस और फिर आपका क्या है प्रोटिगेट्स आपका, ये हो गया। अब हम जानेंगे हमारा नेक्स्ट आगे का इसका जानेंगे अब हम। ये आपका हो गया, मैंने आपको बता दिया ट्राई नॉमेनक्लेचर आपका किसने दिया था, जो आपके हक्सले और जो आपके वैज्ञानिक थे हमारे, कौन से थे, स्टिकलैंड आपके थे, उन्होंने आपका दिया था ट्रिना ट्राई नॉमेनक्लेचर। आपका जो बायो नॉमेनक्लेचर था वो आपका किसने दिया था, जो आपके वैज्ञानिक थे कैरोलस लीनियस, इन्हें फादर ऑफ आपका जो टेक्सोनॉमी है वो भी कहा जाता है। अब हम बात करेंगे जो क्लासिफिकेशन ऑफ animal है, एनिमल का जो क्लासिफिकेशन किया गया है वो किस बेस पे किया गया है, यानी कि उनका क्लासिफिकेशन, उनकी मैंने आपको बताया अलग अलग आपके जो भौगोलिक क्षेत्र होते हैं उनमें अलग अलग तरीके से आपकी जो स्पीसीज हैं वो पाई जाती हैं। तो ऐसे मैं बता दूं आपका, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान रखिएगा। क्या है आपका जो क्लासिफिकेशन किया गया है आपका, जो जैसे कि क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है, जो बॉडी का अगर आपका जो बॉडी की जो सेल्स है उसका ऑर्गेनाइजेशन कैसा रहा होगा, यानी कि आपका मैं कहूँ आपका सेल की जो संरचना है, सेल की संरचना के आधार पे कुछ पॉइंट हैं आपके, ठीक है, आपका जो स्ट्रक्चर ऑफ जो सेल्स है आपकी उसके आधार पर। और होता है आपका जो सम्मितियां पाई जाती हैं, सम्मिति जो आपकी पाई जाती हैं, यानी कि अगर हम किसी एनिमल को किसी भी एक्सिस से काटते हैं तो उसके आधार पे भी आपका डिवाइड किया गया है, सम्मिति के आधार पे आपका। अभी हम सब पढ़ेंगे।
आधार पर, ठीक है। फिर आपको पता है एक देह गुहा पाई जाती है, सीलोम जिसे कहते हैं हम, देह गुहा पाई जाती है जिसे क्या बोलते हो, सीलोम बोलते हो आप, उसके आधार पे भी किया गया है, उसके आधार पे भी किया गया है, ठीक है। फिर आपका क्या है, आपका सीलोम हो। सेगमेंटेशन आपको पता है इंसेक्ट जो है आपके खंडन के आधार पे भी किया गया है। अभी हम सबको जानेंगे एक एक करके आधार पर, ठीक है। उन्होंने डिफाइन किया अगर सेल की संरचना है आपकी ए सेलुलर है, सेलुलर है, आपका टिश्यू ऑर्गन है या फिर आपका मल्टी सेलुलर है, उनमें आपका कौन से animal आएंगे। इसी आधार पर अगर मैं बात करूं सम्मिति, अगर हम सम्मिति अभी पढ़ेंगे आपको तीन तरीके सम्मति है, उसके आधार पर उन्होंने बांटा है। देह गुहा सीलोम अगर प्रेजेंट है, नहीं है प्रेजेंट, या फिर आपकी आपकी फॉल्स अगर सीलोम है उसके आधार पे। फिर हम बात करेंगे जो खंडन है, सेगमेंटेशन अगर है आपका वो है आपका, नहीं है तो वो आपके अदर animal होंगे। और अगर मैं आपको बात करूं एक इंपॉर्टेंट है आपकी जो जनन स्तर होते हैं आपके जनन स्तर के आधार पर, स्तर के आधार जो आपकी जर्म लेयर होते हैं, एम्ब्रियो एम्ब्रियोनिक जब स्टेज होती है उसमें आपके तीन लेयर पाए जाते हैं। अभी हम सबको जानेंगे स्तर के आधार पर, तो मैंने सबसे पहले एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं, जो आपके आपका जो पांच जगत प्रणाली है, हमने कल ही पढ़ा था आपका फाइव किंगडम जो क्लासिफिकेशन है आपका, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया था, जल्दी से आप बताएंगे। क्लासिफिकेशन की अगर हमने बात की थी तो उन्होंने भी कुछ आपके आधार लिए थे, ठीक है। उसमें आपने उन्होंने क्या लिया था, जो सेल की जो संरचना थी आपकी सेल की जो संरचना थी उन्होंने उसका आधार बनाया था कि आपका ए सेलुलर है, मल्टी सेलुलर है, यूनी सेलुलर है आपका, ठीक है। और आपका था आपका जो न्यूट्रिशन होता है कैसे होता है animal में उसके आधार पे, यानी कि पोषण की जो विधियां होती हैं न्यूट्रिशन मेथड के आधार पे, जैसे आपका हेट्रोट्रॉफिक है, ऑटोट्रॉफिक है, क्या है मेथड के आधार पे। तीसरा आपका था क्या था आपका, तीसरा आपका था कि मल्टी सेलुलर है, ये तो आपकी सेल की रचना होगी आपकी यूनिसेलुलर या फिर आपकी आपकी मल्टी वो से ए सेलुलर है या फिर यूनिसेलुलर या फिर मल्टी सेलुलर। एक आपकी तो सेल के प्रकार जो है कोशिका के प्रकार के आधार पर यूकैरियोटिक है या फिर आपकी प्रोकैरियोटिक है, कोशिका के प्रकार के आधार पर के आधार पर। तो ये आपके कुछ बेसिस थे जो हमने फाइव किंगडम जो क्लासिफिकेशन है वो आपका किसने दिया था, जो आपके वैज्ञानिक थे आर एच विटेकर, उन्होंने दिया था आपका क्या, उन्होंने दिया था आपका जो फाइव जगत जो फाइव किंगडम जो क्लासिफिकेशन वो आर एच विटेकर ने दिया था। याद रखिएगा इस चीज को। अब हम पढ़ेंगे सेल्स की संरचना के आधार पर आपका जो क्लासिफिकेशन किया गया है animal का वो किस तरीके से है। एक एक को हम जानेंगे, आप जल्दी जल्दी लिखिएगा मेरे साथ।
अगर हम पहली बात करेंगे आपका, जैसे कि मैंने आपको बताया था, सबसे पहले आपका जो स्तर है, संगठन का जो स्तर है, ऑर्गेनाइजेशन है आपका, टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन है, सेल्स है आपका, संगठन का जो स्तर है, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन जो लेवल है आपका, उसके आधार पे ऑर्गेनाइजेशन लेवल वो कैसा है आपका। तो मैं बता दूं आपका, अगर संगठन के आधार पे है आपका स्तर का, तो मैं आपको बता दूं उन्होंने चार आपके जो क्लासिफिकेशन किया था चार तरीके से। एक आपका था ए सेलुलर जो था, यानी कि जो ए सेलुलर है या यूनिसेलुलर है आपका, ठीक है, ये था आपका एक कोशिकीय वाला। एक था आपका कि उसमें कोशिका पाई जा रही है थोड़ी, मतलब बनने लगी है। फिर आपका थर्ड पॉइंट था आपका जो टिश्यू, यानी कि एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट रहता है, टिश्यू का जो फॉर्मेशन है किस फाइलम से शुरू हुआ है, तो टिश्यू के आधार पे आपका। और फिर आपका क्या था आपका, फिर आपका जो मतलब आपका जो वेल डेवलप हो गया था वो वेल डेवलप, या फिर आप लिख सकते हैं इसे जो आपका मल्टी सेलुलर वाले आपके थे, या फिर ऑर्गन सिस्टम वाले जो थे, आप कुछ भी लिख सकते हैं ऑर्गन सिस्टम वाले। तो अगर मैं आपको बताना चाहूँ ए सेलुलर की अगर हम बात करें तो आपके जो प्रोटोजोआ होते हैं वो कैसे होते हैं आपके, वो होते हैं आपके यूनिसेलुलर या फिर आपके जो ए सेलुलर। प्रोटोजोआ आपके जो आएंगे वो इसमें आएंगे, प्रोटोजोआ को इन्होंने इसमें। सेलुलर की अगर हम बात करें जो आपके स्पंज होंगे, स्पंज अगर हम पढ़ेंगे जब पॉरीफेरा क्लास पर फाइलम पढ़ेंगे तो वो होगा आपका स्पंज, ठीक है। टिश्यू अगर हम बात करें, क्वेश्चन बनता है आपका, इंपॉर्टेंट रहता है, टिश्यू का फॉर्मेशन सबसे पहले किस फाइलम से हुआ, तो आप आंसर करेंगे जो आपका सीलेंट्रेटा जो आपका क्लासिफिकेशन है, सीलेंट्रेटा जो फाइलम है उसमें जो आपका हाइड्रा है वो उसी का एनिमल है आपका, वो है आपका, वहां से शुरू हुआ है, इंपॉर्टेंट रहता है, आप इसके टिक कर लीजिएगा। और अगर मल्टी सेलुलर की बात हम करें तो स्पंज और हाइड्रा को छोड़ के, यानी कि आपके जो पॉरीफेरा जो सीलेंट्रेटा है उसके बाद जो आपके फाइलम आएंगे, यानी कि प्लेटी हेलमेंथीस से जो भी आएंगे आपके मॉलस्का कॉर्डेट तक, ठीक है, कॉर्डेटा तक, वो आपके किस में आएंगे, जो आपका ये आपका जो मल्टी सेलुलर है या फिर ऑर्गन सिस्टम है वो हो गया आपका ये। अब हम बात करेंगे, ये तो हमारा पहला था, ठीक है। अब हम बात करेंगे हमारा जो दूसरा आपका जो आधार रहेगा हमारा वो कैसा है आपका। दूसरा अगर हम बात करें आपकी जो आधार की, वो अगर हम बात करें तो वो आपका क्या रहेगा। अगर हम दूसरे की बात करें आपका, तो सबसे पहले अगर मैं बता दूं आपका कि क्या रहता है आपका, जो हम जान लेते हैं जन, जनन स्तर जो होते हैं आपकी, जनन स्तर के आधार पर अगर हम बात करें, यानी कि जर्म लेयर, जर्म लेयर। तो मैं आपको बता दूं जो एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है आपकी, भ्रूणावस्था होती है आपकी, भ्रूणावस्था स्टेज, ठीक है, उसमें क्या होता है, तीन लेयर बनती हैं आपकी, एक दो और आपकी तीन। एक होती है आपकी एक्टो यानी कि बाहरी होती है, एक होती है एंडो यानी कि अंदर वाली, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और आपकी मीजोडर्म, ठीक है, और आपकी मीजोडर्म। एक तो आपका इस आधार पे क्लासिफिकेशन किया है कि अगर जो animal है आपका वो अगर उसमें ये तीनों लेयर पाई जा रही हो तो वो अलग होगा आपका, और अगर इसमें आपकी दो लेयर पाई जा रही हो तो वो अलग होगा। तो मैं अगर इसको क्लासीफाई करूं तो उन्होंने इसे दो क्लास में बांटा था जर्म लेयर के आधार पे। एक आपका था आपके जो डिप्लोब्लास्टिक थी, डिप्लोब्लास्टिक जो थी हमारी, डिप्लो का मतलब डाई का मतलब या डाई, डिप्लोब्लास्टिक डाई का मतलब दो होता है, यानी कि इसमें आपकी दो जर्म लेयर थी, तीन नहीं थी आपकी, ठीक है, एक्टोडर्म और आपकी एंडोडर्म। अगर मैं आपको एग्जाम्पल बताऊं तो जो आपके जो स्पंज होंगे हमारे स्पंज और आपके जो सीलेंट्रेटा होंगे वो इसी में आएंगे आपके, ठीक है। हाइड्रा हो गया आपका, स्पंज हो गया। डिप्लोब्लास्टिक में आएंगे द्विस्तरीय, इसे क्या होता है, द्विस्तरीय बोलते हो आप इसे, द्विस्तरीय। और हम बात करेंगे नेक्स्ट आपका जो होता है वो त्रिस्तरीय है आपका, क्या है आपका त्रिस्तरीय, हम यहाँ लिखेंगे त्रिस्तरीय, यानी कि जिसे हम बोलते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक, क्या बोलते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो अगर हम इसकी बात करेंगे तो इन दोनों को छोड़ के आपके जो जाएंगे प्लेटी हेलमिन्थीस से जो आपके जाएंगे आपके, और आपके जो जाएंगे हमारे मोलस्का इकानोडर्मेटा तक जो आपके कॉर्डेटा तक रहेंगे वो आपके जाएंगे किसमें, आपका जो जनन स्तर होता है उसके आधार पर, ठीक है ना। अब हम नेक्स्ट अगर बेस की बात करें, आपका नेक्स्ट जो बेस रहा होगा, अब हम यहाँ जानेंगे। अब हम, हम जो नेक्स्ट जो अगर हम बात करेंगे आधार आपका क्या रहा था, तो नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो आपका क्या था, जो आपका सीलोम है, देह गुहा जो है आपकी देह गुहा, जिसे क्या बोलते हो आप, सीलोम बोलते हो, कैविटी बोलते हो। सीलोम की अगर मैं बात करूं, आपका सीलोम क्या है, तो मैं आपको बता दूं जो बॉडी वॉल होती है आपकी, यानी कि जो शरीर की आपकी जो लेयर है और जो आपकी गट, गट में आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, गट वॉल, डाइजेस्टिव सिस्टम और जो आपकी शरीर के बॉल के बीच का जो भाग होता है वो सीलोम होता है, यानी कि वो खाली जगह क्या कहलाती है, उसे हम देह गुहा बोलते हैं, ठीक है ना, याद रखिएगा इस चीज को, देह गुहा बोलते हैं। इन्होंने अगर सीलोम के आधार पे मैं अगर क्लासीफाई करूं आपका, तो इन्होंने किया था, मैं यहाँ लिखूंगी हम लोग, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने तीन तरीके से आपका सीलोम में बांटा था। एक आपका था ए सीलोमेट, ए सीलोमेट, ठीक है। दूसरे की अगर हम बात करेंगे, इसे बोलते हैं हम स्यूडो सीलोमेट, सीलोमेट। और अगर थर्ड की हम बात करेंगे तो आपका रहेगा क्या, जो आपका रहता है ट्रू सीलोमेट आपके, या फिर आपका सीलोमेट।
एक मिनट, सीलोमेट। अगर मैं आपको उदाहरण बताऊं, ए सीलोमेट का मतलब होता है ए मतलब एब्सेंट है, इसमें सीलोम पाई ही नहीं जाएगी आपकी। तो आपके हो गए जो आपके कौन कौन से आपके जो स्पंज हैं आपके, हाइड्रा है आपका जो, और आपका एक होता है आपका जो प्लेटी हेलमिन्थीज। हमने आपको कहा है हम जब फाइलम पढ़ेंगे तब मैं आपको सारे जो आपके फाइलम हैं वो बताऊंगी। ये टर्म आपके यूज होंगे, इसलिए मैंने आपको बताया है। जब हम आपका प्रोटोजोआ पढ़ेंगे या फिर आपके जो भी सिलेंट्रेटा वगैरह पढ़ेंगे तो हम कहेंगे कि ये डाई, ये आपका क्या होता है, डिप्लोब्लास्टिक होता है, ये आपका बाइरेडियल होता है हमारा, ये आपका क्या होता है आपका, ये आपका, आपका जो इसी आता ये सिलोमेट होता है आपका। तो ये आपका प्लेटी हेलमिन्थीज। अगर हम इसकी बात करें जो आपका एसके हेलमिन्थीज जो होता है, एसके हेलमिन्थीज जिसमें आपकी जो राउंड वर्म होती हैं वो आती हैं, यानी कि इसमें एस्केरिस वगैरह। ट्रू सीलोम की अगर हम बात करें, ये आपकी ट्रू सीलोम पाई जाती है आपकी, जो आपका होता है एनेलिडा से लेके, एनेलिडा से लेके जो आपके होते हैं, आपके जो हायर हैं, आपके जो कॉर्डेटा तक हैं वो, ठीक है, उनमें आपका ट्रू, ट्रू आपका जो सीलोमेट है वो पाया जाता है। ए सीलोमेट का मतलब आ दो एगोआ, ठीक है। स्यूडो सीलोमेट का मतलब फाल्स, स्यूडो का मतलब ये होता है फाल्स, यानी कि भाव, अभाव, सिर्फ कमी है यानी कि इसमें। और ट्रू का मतलब होता है वास्तविक जो गुहा पाई जाती है वो आपके किसमें होती है, जो आपका कॉर्डेटा और एनिलिडा से जो आपका कॉर्डेटा होता है वहां तक। आप इसकी जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, अब हम बात करेंगे जो हमारा नेक्स्ट जो बेस है आपका उसके बारे में। अब हम बात करेंगे जो हमारा नेक्स्ट जो आपका आधार है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो जैसे कि आपका तीसरा रहेगा जो आपकी सममितियां हैं, आपकी सममितियां, सम्मिति के आधार पर, जिसे हम कहते हैं सिमेट्री, सिमेट्री, ठीक है। जैसे जब हम कहेंगे animal जो है आपका बाइलेटरल है, आपका रेडियल सिमेट्री रखता है, या फिर आपका क्या होता है, आपका एसिमेट्री होता है। तो अगर मैं बात करूं, ये आपके तीन तरीके से हैं आपके, ठीक है, तीन प्रकार के हैं आपके। पहला अगर हम बात करेंगे तो आपकी होती है जो एसिमेट्री जो होती है, यानी जिसे हम बोलते हैं असममिति, ठीक है, असममिति, ये आपका एसिमेट्री हो गया। दूसरा होता है आपका रेडियल सिमेट्री, ठीक है, दूसरा क्या होता है आपका रेडियल सिमेट्री, जिसे हम बोलते हैं अरीय समिति। क्या बोलते हैं, अरीय।
और अगर हम थर्ड की बात करें तो आपका होता है बाईलेटरल, बाईलेटरल, ठीक है। अगर मैं अभी इनके एग्जाम्पल आपको बताना चाहूं तो क्या होता है आपका, आपको पता है ए सिमेट्री है, मतलब कि इसमें सिमेट्री पाई नहीं जाती है। इनके जो animal होंगे उनमें आपका क्या होगा, उनमें आपका सिमेट्री नहीं पाई जाएगी। तो जैसे कि आप ले लीजिए अमीबा जो होता है आपका, प्रोटोजोआ के जो animal है आपके, अमीबा जो है, अमीबा, ठीक है, उसमें आपको पता है, मैं आपको समिति बता दूं, समिति का मतलब होता है किसी भी animal को अगर आप एक्सिस से काटो, बीच से काटो या साइड से काटो तो क्या होगा उसका, अगर वो बराबर भागों में कट रहा है तो उस तरीके से अलग है, अगर वो बराबर भागों से नहीं कट रहा है तो अलग है। जैसे अमीबा को मैं बात करूं तो जैसे ये आपका रहा क्या, अमीबा, अगर हम इसे बीच से काटेंगे तो क्या होगा, ये आपका अलग थोड़ा पार्ट है, ये आपका बड़ा पार्ट लग रहा है, तो ये आपका क्या करेगा, इसमें सिमेट्री नहीं होगी। पहली बात तो ये है कि ये क्या होगा, इसमें सिमेट्री नहीं होगी। आप किस तरीके से ये अपना शेप बदलता है, ठीक है, तो क्या होगा, आप इसे काट ही नहीं पाएंगे, आपको लगेगा तो इसमें सिमेट्री पाई नहीं जाती है। तो ये तो उदाहरण हो गया। रेडियल सिमेट्री की अगर हम बात करें, आपके जो सीलेंट्रेटा होते हैं, आपके सीलेंट्रेटा, सीलेंट्रेटा जिसमें आपका हाइड्रा आता है, ठीक है ना, हाइड्रा, ये क्या है, अगर आप इसे किसी भी अक्ष से काटेंगे, कोई भी आप ले लीजिए बेस, किसी भी तल से काटेंगे एक्सिस, तो ये दो बराबर भागों में कैसे कटेगा, आप किसी भी भाग से काटेंगे, किसी भी अक्ष से काटेंगे तो बराबर भागों में कटेगा, किसी भी अक्ष से काटेंगे बराबर भागों में, किसी भी अक्ष से, एक्सिस से, एक्सिस से। अगर मैं आपको एग्जांपल बताना चाहूं, आप एप्पल ले लीजिए, ठीक है, एप्पल को अगर आप काटिएगा, आप किसी भी एक्सिस से काटेंगे, लेफ्ट राइट ऐसे ऊपर नीचे करके कुछ भी आप करेंगे तो क्या होगा आपका, वो बराबर भागों में कटेगा। तो उसमें कौन सी सिमेट्री है, जो आपका रेडियल होता है वो सिमेट्री है। और अगर हम animal की बात करें, जो आपका हाइड्रा होता है उसमें आपकी रेडियल सिमेट्री होती है। बाईलेटरल की अगर मैं बात करूं, बाईलेटरल को आप ध्यान से सुनना, क्या होता है, अगर हम आपके बीच से अगर काटेंगे, इसमें कंडीशन लगी रहती है, अगर आप बीच से काटते हो, बीच एक्सिस से काटते हो तो क्या करते हैं, बाई का मतलब होता है दोनों और लेटरल का मतलब होता है कैसा, किनारे। तो इसमें अगर आप कोई भी काटोगे आप animal, तो क्या होगा, उसके जो दोनों साइड होंगे, लेफ्ट और राइट दोनों पार्ट जो होंगे कैसे होंगे, बिल्कुल बराबर कटेंगे, ठीक है। यानी बीच एक्सिस से अगर काटेंगे तो आप बिल्कुल बराबर कटेंगे। और इसका उदाहरण अगर हम बात करें तो इसका उदाहरण होता है जो आपका मनुष्य है वो, ठीक है, आपका जो मनुष्य है वो हो गई बात। अब ये हो गई बात आपकी जो रेडियल सिमेट्री थी आपकी सिमेट्री के आधार पे। अब हम जाएंगे नहीं, मैंने आपको भी बताया था सेगमेंटेशन के आधार पे भी है आपका, यानी कि किसमें आपके खंड हैं आपके, किसमें आपके खंड नहीं है, ठीक है।
तो नेक्स्ट हम जानेंगे आपका जो ये सारे आपके क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपका कि जैसे कि रेडियल सिमेट्री है वो आपके किस animal में है, आपके किस फाइलम में है आपका, ठीक है। आपके जो ए सिलोमेट कौन से animal है, आपके स्यूडोसिलोमेट कौन से हैं आपके, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे आपके। अब हम बात करेंगे जो आपका नेक्स्ट जो आधार था वो हम बता देंगे, वो आपका क्या रहेगा, वो आपका रहेगा जो खंड है आपके खंडन के आधार पे, विखंडन लिख लीजिए आपके, सेगमेंटेशन जिसे बोलते हो। आपने देखा होगा जो केंचुआ वगैरह होता है उसमें आपने देखा होगा उसमें खंड बने रहते हैं ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे, मतलब बॉडी उनकी डिवाइड रहती है अलग अलग आपके जो खंड होते हैं उसे बोलते हो सेगमेंटेशन। तो एक क्या होता है, इन्होंने दो तरीके से animal सेगमेंटेशन के आधार पर बांटे हैं। एक होता है आपका जिसमें आपकी ट्रू पाई जाती है, यानी कि जिसमें होता है मेटामर से बोलते हो आप, मेटामेरिज्म इसे कहेंगे हम, विखंडन कहते हैं आप इसको, विखंडन, ठीक है। और एक होता है आपका स्यूडो मेटामेरिज्म। स्यूडो अगर आपको कहीं भी दिखता है आपका तो स्यूडो का मतलब ही होता है फॉल्स, स्यूडो मेटामेरिज्म, ठीक है ना, मैरिज्म यानी कि ये अभाव, सिर्फ इसका मतलब ही होता है नकली, ठीक है। अगर हम इसकी बात करेंगे स्यूडो मेटामेरिज्म जो होते हैं तो आपके जो होते हैं हमारे जो फ्लैट वर्म होते हैं, जब हम प्लेटी हेलमिन्थीस पढ़ेंगे, फ्लैट वर्म जो होते हैं आपके, उनमें क्या होता है, उनमें स्यूडो मेटामेरिज्म पाई जाते हैं। ये किसका आपका एग्जाम्पल, प्लेटी हेलमिन्थीस जब हम पढ़ेंगे, आपका क्या है ये फाइलम है आपका प्लेटी हेलमिन्थीस जब हम पढ़ेंगे उसमें आपको बताऊंगी, लेकिन उसमें क्या है स्यूडोसिलोमेट है। अब हम बात करेंगे जो मेटामेरिज्म है, इसमें जो आपके होते हैं एनेलिडा, ठीक है, एनेलिडा हो गया आपका, एनेलिडा हो गया आपका, ऑर्थोपोडा हो गया, ऑर्थ्रोपोडा, फिर आपका क्या है मोलस्का, मोलस्का, और आपके जो कॉर्डेट होते हैं उसमें कॉर्डेटा। तो ये आपके एग्जाम्पल हैं किसके, मेटामेरिज्म जो होती है उसके आधार पे। तो ये तो हो गए आपके किसके, विखंडन के आधार पे, सेगमेंटेशन के। हमने कौन कौन से पढ़े आपके, हमने पढ़े आपके जो हमारी थी सबसे पहली कौन सी थी आपकी, सबसे पहली थी संगठन के आधार पे, दूसरी सिमेट्री के आधार, जर्म लेयर के, बॉडी सेगमेंटेशन के आधार पे, सीलोम के आधार पे आपका। तो ये हमने कितनी पढ़ ली आपकी, जो हमारी ये पांचवी होगी शायद, ठीक है ना, पांच होंगी। रेडियल हमने पढ़ ली, जर्म लेयर हमने पढ़ ली, सीरोम जो हमारे सेलुलर वाला था वो भी हमने पढ़ लिया, सीलोम जो हमारा था वो भी हमने पढ़ लिया, स्यूडोसिलोमेट आपका और ए सिलोमेट और आपका ट्रू सिलोमेट जो होती है आपकी वो हमने पढ़ी, वो हमने पढ़ी। तो ये हो गई आपकी बात जो हमारी थी।
मैंने आपको बताई थी बॉडी वॉल आपकी जो होती है और आपकी जो गट वॉल जो होती है उसके बीच में आपका जो था हमारा वो कैसा था आपका, वो आपका सीडोसिलोमेट कहा गया था। तो ये आपका हो गया विखंडन के आधार पर। अब हम थोड़ा आपको बताएंगे, जैसे हमने आपको सिस्टमेटिक वे में बताया था आपका क्लासिफिकेशन की जो कैटेगरीज थी आपकी क्लासिफिकेशन की, कितनी कैटेगरीज थी, सेवन कैटेगरीज, ठीक है। और अगर हम उन्हें सिस्टमेटिक वे में लगाएंगे, क्वेश्चन एक उसमें से पूछा जाता है, जैसे हम ह्यूमन का ले लेते हैं, मनुष्य जो होता है उसका अगर हम क्लासिफिकेशन करें तो आपका क्या रहता है, ह्यूमन का अगर क्लासिफिकेशन आप करोगे तो वो कौन से क्लास में है, कौन से फाइलम में है आपका। तो सबसे पहले हम लिखेंगे जो आपका होता है किंगडम, क्या होता है जिसे जगत कहते हो आप, किंगडम। दूसरा अगर हम बात करेंगे किंगडम के बाद आता है आपका फाइलम, तीसरा होता है आपका क्लास, चौथा होता है किंगडम फाइलम क्लास ऑर्डर, ये आपको याद रहने चाहिए ऑर्डर आपका। फिर आपका रहता है फैमिली, फिर आपका होता है जीनस, फिर आपका होता है स्पीसीज, ठीक है ना। ये आपके कितने चार, ये आपके और चार तीन सात। किंगडम अगर हम बात करें ह्यूमन का जो किंगडम है उसे किस किंगडम में रखा गया है, तो आप बात करेंगे जो सबसे आपका जो रहता है एनिमे, एनिमल्स, ठीक है। कौन सा एनिमल है आपका, मतलब किंगडम कौन सा है, एनिमल्स। किंगडम फाइलम के बाद अगर हम बात करेंगे तो फाइलम आपका क्या रहता है, कॉर्डेटा, ठीक है। क्लास की अगर हम बात करें तो क्लास कौन सा रहता है, मैमल्स, क्योंकि आपको पता है बॉडी पे हर स्ट्रक्चर है आपका, मैमरी ग्लैंड्स है आपकी। ऑर्डर की अगर हम बात करें तो आपका प्राइमेट्स हैं, ठीक है, प्राइमेट्स। जीन फैमिली की अगर हम बात करें तो हमारा क्या है, होमिनिडीज को बोलते हैं, होमोनिड, होमोनिड, ठीक है। और अगर जीनस की हम बात करें तो होमो होता है, होमो। और अगर स्पीसीज की हम बात करें तो क्या रहता है आपका, सेपियंस। ह्यूमन का अगर बायोलॉजिकल नेम पूछा जाता है या जूलॉजिकल नेम पूछा जाता है आपका मनुष्य का, तो इसका क्या नाम होता है, होमो सेपियंस। क्या होता है, होमो सेपियंस। जैसे हमने आपको बताया था अभी होमो सेपियंस, उसका बताया था हमने आपको कॉकरोच का। तो ये आपका था क्लासिफिकेशन आपका जो मैमल्स था वो। जब हम कॉर्डेटा पढ़ेंगे तब हम आपको थोड़ा बताएंगे कि मैंने आपको सिर्फ सिस्टमेटिक वे में बताया कि आपको ये याद रखना है, ठीक है। इसमें से एक क्वेश्चन बनता है, हम अभी आपको बताएंगे।
अभी हम बताएंगे इसमें सबसे एक क्वेश्चन बनते हैं, दो क्वेश्चन है। आप क्लासिफिकेशन में जो सबसे बड़ी जो यूनिट होती है आपकी, इस पर जो क्लासिफिकेशन की सबसे बड़ी यूनिट कौन सी होती है, वो होती है किंगडम। सबसे बड़ी यूनिट होती है आपकी, सबसे बड़ी यूनिट की अगर हम बात करें तो ये रही आपकी, ठीक है। और क्लासिफिकेशन की अगर सबसे छोटी यूनिट पूछी जाए आपकी, तो वो जो स्पीसीज है आपकी, ये सबसे छोटी यूनिट होती है, याद रखिएगा आप, ये सबसे छोटी यूनिट पूछा जाता है क्वेश्चन, क्लासिफिकेशन की सबसे छोटी यूनिट कौन सी होती है, दे दिया जाएगा आपको किंगडम, फाइलम, क्लास, स्पीसीज, तो आपको बताना होगा। ये आपका हो गया होमोसेपियंस ह्यूमन का जो आपका क्लासिफिकेशन था, मैंने वो आपको क्लासिफाई किया। अब मैं आपको बताऊंगी आपके जनरल कैरेक्टर ऑफ आपके जो animal हैं उनके बारे में हम कुछ बात करेंगे। आपका क्या बात करेंगे, जो जनरल फीचर हैं आपके मैमल्स के वो क्या हैं। आपको पता है मैमल्स आपके जो कॉर्डेटा हैं डेवलप मैमल्स, उनमें सबसे डेवलप हैं आपके, ठीक है ना। तो अब हम बात करेंगे जैसे कि आपका क्या है special feature, special feature of animal. तो आपको खुद ही पता है आपका क्या होता है animal में क्या होता है, आपको पता है न्यूट्रिशन भी होता है, पोषण भी पाया जाता है। न्यूट्रिशन, पोषण में अगर हम बात करें ऑटोट्रॉफिक, हेटरोट्रॉफिक, आपके पैरासाइट आपके, ठीक है, ये सब सेप्रोफिटिक आपके, ये सब कैसे होते हैं आपके, न्यूट्रिशन पाया जाता है। अब हम बात करें लोकोमोशन होता है आपका, लोकोमोशन होता है यानी कि गमन, ये हो गया आपका। फिर हम बात करें क्या होता है आपका लोकोमोशन, न्यूट्रिशन। फिर आपको पता है रेस्पायरेशन वगैरह आपकी, रेस्पायरेशन हो गया, एक्सक्रीशन हो गया, सर्कुलेशन हो गया, सर्कुलेशन हो गया आपका, ये सब आपका पाया जाता है, ठीक है ना। और क्या होगी, मेटाबॉलिक जो रिएक्शंस होती हैं, मेटाबॉलिक जो रिएक्शन होती हैं वो भी पाई जाएंगी। मेटाबॉलिक में आपको पता है कैटाबॉलिक और कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म, ठीक है, अपचय और उपचय, एनाबॉलिज्म ये भी पाई जाती हैं, आपको पता है एनाबॉलिज्म, ये तो हो गया। और आपका पता है, आपको क्या पता है, एडॉप्टेशन पाया जाता है, अनुकूलन पाया जाता है, एडॉप्टेशन पाया जाता है, जिसे अनुकूलन बोलते हैं, यानी कि अनुकूलन का मतलब होता है किसी भी वातावरण में वो क्या करते हैं, या किसी भी अगर वातावरण के हिसाब से खुद को चेंज कर लेना आपका क्या कहलाता है, अनुकूलन कहलाता है, एडॉप्टेशन हो गया। फिर अगर हम बात करेंगे, आपको पता है रिप्रोडक्शन हो गया, अपने जैसी जो संतान को उत्पन्न करने की क्षमता रखता है। रिप्रोडक्शन में अगर हम बात करें, आपको पता है सेक्सुअल और सेक्सुअल हो गया, ए सेक्सुअल हो गया आपका, ठीक है, ये सब आपका रिप्रोडक्शन में है। और आपको पता है, मैं यहाँ लिखूंगी आपका फर्टिलाइजेशन भी होता है आपका, निषेचन भी होता है, फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन में अगर हम बात करें आपकी, दो तरीके से होता है, एक्सटर्नल होता है और एक आपका होता है इंटरनल। इंटरनल अगर मैं बात करूं आपका क्या है, अगर क्या होता है फीमेल की बॉडी के बाहर होता है फर्टिलाइजेशन, फीमेल की बॉडी से बाहर है तो आपका वो एक्सटर्नल है। अगर एग्जांपल बता दूं तो आपका मेढक हो गया, आपका स्टारफिश हो गई। इंटरनल का मतलब होता है फीमेल की बॉडी के अंदर, फीमेल के बॉडी के अंदर अगर फर्टिलाइजेशन होता है तो वो इंटरनल होता है। जैसे आपके मैमल्स हो गए हमारे, ठीक है, रेप्टाइल्स हो गए आपके, आपके जो हमारे एम्फीबियन है, रेप्टाइल्स हो गए, ठीक है, वो तो ये होगी फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन आपको पता है मेल गैमीट और फीमेल गैमीट का आपस में फ्यूज होना, गैमीट प्लस फीमेल गैमीट का आपस में फ्यूज होना, आपको पता है क्या कहलाता है, फर्टिलाइजेशन। तो ये चीज होगी आपकी फर्टिलाइजेशन की, यानी कि मैंने आपको कुछ स्पेशल फीचर्स बताए आपके, तो वो आपको पता होने चाहिए आपके क्या है स्पेशल फीचर है आपके, न्यूट्रिशन है, लोकोमोशन है, रेस्पिरेशन है, मेटाबॉलिक है, एडप्टेशन है, और आपका रिप्रोडक्शन है, आपका फर्टिलाइजेशन है, कोऑर्डिनेशन, ग्रोथ आप लिख सकते हो, ग्रोथ है आपकी, ग्रोथ भी होती है हमारी, ठीक है, ग्रोथ होती है। एक होती है इरिटेबिलिटी आपकी, इरिटेबिलिटी, टेबिलिटी यानी कि भूख प्यास सर्दी जुकाम आपकी, ये सब आपका किसी से आपका इरिटेबिलिटी होती है उसकी होती है आपकी, सेंसिबिलिटी भी होती है आपकी। ये सारे कुछ आपके जो एग्जाम्पल मैंने सॉरी फीचर मैंने आपको बताया एनिमल्स के बारे में। तो मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल करेगी, आपको इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो अब हम शुरू करेंगे, हमारी जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम जानेंगे जो आपका एनिमल जो आपका क्लासिफिकेशन है, जो आपके फाइलम दिए गए हैं हमारे दस, उन्हें हम एक एक करके सबको जानेंगे। मैंने आपको ये सारे इसलिए बताए क्योंकि जब हम उसके करेक्टर लिखेंगे आपके, जैसे अगर हम सिलेंट्रेटा के लिखेंगे या किसी के भी लिखेंगे तो उसमें आपका शब्द आएगा, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है, ये बाइलेटरल सिमेट्री है आपकी, ये आपका एसिलोमेट है, तो आपको पता होना चाहिए कि वो क्या है। तो मिलते हैं अब हम लोग कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, थैंक यू।